नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। चर्चा करेंगे कि टैक्स को लेकर क्यों भिड़ंत हो रही है उत्तर भारत और दक्षिण भारत में। दक्षिण भारत और उत्तर भारत का जो विवाद है वो कई मामलों में लगातार फिलहाल देखने को मिला है। दक्षिण भारत के कुछ नेता उत्तर भारत के लोगों को कहते हैं या फिर उन राज्यों को कहते हैं गौमूत्र स्टेट जो है इनको बोला जाता है। और अब ये जो विवाद है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। क्या विवाद है टैक्स को लेकर? क्योंकि जो न्यूज़ फिलहाल सर्कुलेट हो रही है तमाम न्यूज़पेपर्स के अंदर और तमाम मीडिया हाउसेज के अंदर कि केरल के जो सीएम हैं, Kerala CM to lead protest in Delhi, Delhi के अंदर प्रोटेस्ट होगा, प्रदर्शन होगा। As PM Modi slams our tax language. यहाँ सबसे ज़्यादा जरूरी बात है आवर टैक्स लैंग्वेज की हमारा टैक्स जो है वो बोला गया है कि ये हमारा टैक्स, ये तुम्हारा टैक्स, ये हमारा पैसा, ये तुम्हारा पैसा, कि हमारा पैसा हमें दो, ये डिमांड की गई है। क्या कुछ है समझेंगे। विजयन, जो पिनरई विजयन है, सीएम ऑफ केरला, केरला के जो सीएम हैं, to hold protest against Modi government at Jantar Mantar, BJP versus Congress जो है अब होना शुरू हो चुका है। Rights of states being trampled upon, मतलब कुल मिलाकर हम जो राज्य हैं, जो दक्षिण भारत के राज्य हैं, उनका पैसा सेंटर के द्वारा खाया जा रहा है। Centre eating into our financial resources की हमारे जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनको खाया जा रहा है सेंटर के द्वारा, यानी कि सरकार के द्वारा। अब क्या है पूरा विवाद, इसकी हम चर्चा करेंगे विस्तार पूर्वक, लेकिन इससे पहले हमें समझना होगा कि बजट क्या होता है और बजट का इसके अंदर क्या रोल है। बजट एक अंतरिम बजट फिलहाल प्रस्तुत किया गया है भारत की जो फिलहाल वित्त मंत्री हैं, नाम है जिनका निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा। अब ये अंतरिम बजट क्या होता है, तो अंतरिम बजट वो बजट जो कि चुनावी वर्ष में आता है। चुनाव का जब भी वर्ष होता है, जैसे 2024 के अंदर अब चुनाव होने हैं, तो एक पूरा बजट जो कि होता है 1 अप्रैल से लेकर 1 अप्रैल का कोई भी साल, जैसे कि 1 अप्रैल 2024 से लेकर कोई भी बजट आता तो वो आता 31 मार्च 2025 तक के लिए, फाइनेंशियल ईयर, अप्रैल से लेकर मार्च तक फाइनेंशियल ईयर। तो लो अंतरिम बजट होता है वो आता है चुनावी वर्ष के अंदर, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं पता होता कि 2024 में जब चुनाव हो तो कौन सी सरकार आगे बनेगी। ऐसी स्थिति में एक अंतरिम बजट पेश किया जाता है जिसका उद्देश्य होता है कि जब तक कोई सरकार चल रही है देश के अंदर, चुनाव के नतीजे आने से पहले तक, नई सरकार के गठन से पहले तक, तब तक के लिए ही फोकस करने के लिए ये बजट होता है। और उसके बाद जब नई सरकार बन जाती है फिर नया बजट लाया जाता है।
तो क्या चुनावी वर्ष में दो बार बजट आते हैं? जी हाँ, बिल्कुल, चुनावी वर्ष में दो बार बजट आते हैं, एक अंतरिम बजट और दूसरा जो है वो मुख्य बजट आएगा जब नई सरकार का गठन हो जाएगा। अब ये बजट होता क्या है, इसको यदि हम थोड़ा सा समझें तो एक आसान भाषा में बिल्कुल हम समझ सकते हैं इसको कि सरकार जब भी चलती है, सरकार को पैसे की कुछ होती हैं प्राप्तियाँ। प्राप्तियाँ यानी कि जहाँ से कुछ सोर्सेज से सरकार को पैसा मिलना होता है, प्राप्तियाँ जिनको हम अंग्रेजी में रिसिप्ट्स के नाम से भी जानते हैं, जो है प्राप्तियाँ। अब जो पैसा सरकार को प्राप्त होता है वो सरकार अलग-अलग जगह पर खर्च करती है, इसी को हम बोलते हैं एक्सपेंडिचर यानी कि खर्चे, सरकार के खर्चे और प्राप्तियाँ। अब इन्हीं को एक साल के अंदर सरकार के द्वारा बताया जाता है, क्योंकि लोकतंत्र के अंदर हर चीज संसद को बतानी होती है, लोगों को हर चीज पता होनी चाहिए। तो खर्चा करने से पहले, इनकम अर्न करने से पहले बता दिया जाता है कि हम एक साल के अंदर कितना कमाने वाले हैं, कमाई ना कहकर क्या क्या हम प्राप्त करने वाले हैं, और दूसरा हम कहां कहां पर इसको खर्चा करने वाले हैं। यही जब बताया जाता है साल के अंदर, उसी को बोला जाता है बजट। कुल मिलाकर बजट, और तीन तरह के हमारी पार्लियामेंट के अंदर सेशन होते हैं। एक होता है बजट सेशन जो कि फिलहाल चल रहा है, एक होता है मानसून सेशन और एक होता है विंटर सेशन, जिनको हम बीएमडब्ल्यू के नाम से भी संबोधित कर सकते हैं। तो बजट क्या है वो हम समझ चुके हैं। अब आगे चर्चा करते हैं सरकार की जो इनकम होती है या फिर जो रिसिप्ट्स होती हैं वो कहां-कहां से होती हैं। तो कुल मिलाकर सरकार कर्जा भी लेती है, दूसरे देशों से कर्जा लेना हो गया, कुछ सरकारी कंपनियां निगम चलते हैं, लेकिन जो मेजर पार्ट होता है सरकार की अर्निंग्स का या फिर सरकार की जो रेवेन्यू है उसका, वो होता है टैक्स। अब टैक्स जो है उसको भी दो भागों के अंदर बांटा जा सकता है मोटे तौर पर कि कितनी तरह के टैक्स होते हैं। एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स वो टैक्स जो कि आपसे डायरेक्टली वसूला जाता है। डायरेक्टली जैसे कि आप कुछ पैसा कमाते हैं, इनकम के तौर पर कमाते हैं, तो एक मिनिमम स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ है कि यदि आप इतने रुपए से ज़्यादा कमाते हैं तब उस पैसे में से कुछ पैसा आपको सरकार को देना होगा। ये होते हैं डायरेक्ट टैक्सेस। लेकिन कुछ टैक्सेस ऐसे होते हैं जो डायरेक्ट व्यक्ति पर ना लगकर वो लगाए जाते हैं किसी दूसरे के थ्रू। जैसे कि एक टैक्स है जीएसटी। जीएसटी टैक्स आपसे डायरेक्ट नहीं वसूला जाता है, बल्कि वो कोई भी सर्विस प्रोवाइड कराने वाला या फिर कोई गुड्स बेचने वाली कोई एजेंसी है उससे वसूले जाते हैं। लेकिन कुल मिलाकर जो व्यक्ति है जिससे सरकार के द्वारा जीएसटी वसूला जा रहा है वो व्यक्ति आपसे ही ले लेता है वो पैसा। तो इन्हीं को बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। पैसा आखिरकार गवर्नमेंट के पास गया, गया किसके पास से? आपके पास से गया, लेकिन डायरेक्ट ना होकर ये गया है किसी दूसरे माध्यम के थ्रू, इसी को बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्सेस। अब डायरेक्ट टैक्सेस की बात करें तो इनकम टैक्स है, सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स है, कॉर्पोरेट इनकम टैक्स है, ये सारे के सारे हैं डायरेक्ट टैक्सेस। और इनडायरेक्ट टैक्सेस की अगर बात करें तो कस्टम ड्यूटी है, एक्साइज ड्यूटी है, ये सारे के सारे जो टैक्सेस हैं ये हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस। अब थोड़ा सा हम समझ, समझते हैं कि सरकार कितना पैसा खर्च करती है और कितना पैसा कमाती है। तो केंद्रीय राजस्व एवं व्यय जो है आपको इस चार्ट के अंदर दिखाई दे रहा है। फर्ज करें कि एक रुपया सरकार जो है वो प्राप्त करती है, एक रुपया सरकार के रिसिप्ट के तौर पर मिलता है, तो उस एक रुपये में से कितने पैसे कहां से आते हैं इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले यदि एक रुपये की बात करें तो उसमें से 28 पैसे सरकार को मिलते हैं उधार एवं अन्य देयताएं। वर्ल्ड बैंक से उधार ले लिया, कभी कभी किसी अन्य देश से उधार ले लिया, आईएमएफ से उधार ले लिया, इस प्रकार से हमारे देश की सरकार को एक रुपए में से 28 पैसे प्राप्त होते हैं उधार के तौर पर। और दूसरा आप देखते हैं आयकर, इनकम टैक्स जो है डायरेक्ट टैक्स यहां से जो है 19 पैसे एक रुपए में से प्राप्त होते हैं। जीएसटी और अन्य कर की अगर बात करें तो 18 पैसे यहां से सरकार को प्राप्त होते हैं। कुल मिलाकर लगभग सैंतीस पैसे, एक रुपए में से सैंतीस पैसे दोनों तरह के टैक्सेस से ही सरकार को प्राप्त हो जाते हैं और इसी टैक्स के पैसे को लोगों को दिया जाता है या फिर वेलफेयर के कामों में लगाया जाता है। अब थोड़ा सा देखते हैं सरकार खर्च कहां कहां करती है। ये देखा हमने कहां से आता है सरकार के पास, सरकार का पैसा जाता कहां से है। तो एक रुपए में से यदि बात करें हम तो सबसे ज़्यादा पैसा जाता है जो हमने उधार लिया है उसका ब्याज चुकाने में। एक रुपए में से लगभग 20 पैसा हम देते हैं ब्याज चुकाने में, सिर्फ ब्याज इतने पैसे में चुकाया जाता है। उसके बाद अगर बात करें करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा 20 पैसा, 20 पैसा जो है टोटल एक रुपया में से राज्यों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। भारत के अंदर 28 राज्य और आठ यू-, आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, तो इनको ये पैसा दिया जाता है जिससे कि ये अपने खर्चे चला सकें, वेलफेयर के काम कर सकें। अब यहीं पर पूरी जो कहानी है वो अटकी हुई है कि जो राज्यों को जो 20 पैसे का हिस्सा है उसमें से कितना किस राज्य को दिया जाता है, इसको और हम समझेंगे, उसके बाद चलेंगे मुख्य कहानी के ऊपर जो चल रही है। तो एक तो है करों और शुल्कों में राज्यों का हिस्सा 20 पैसा हुआ एक रुपए में से, और बात करें वित्त आयोग और अन्य अंतरण 8 पैसे। राज्य जो वित्त आयोग होते हैं वो भी समय-समय पर सरकार को बताते हैं कि बजट से ज़्यादा भी यदि कभी ज़रूरत पड़ती है किसी राज्य को तो वित्त आयोग की सिफारिश पर उस राज्य को पैसा दे दिया जाता है। तो ये है पैसा लगभग 28 पैसे के करीब एक रुपए में से सरकार राज्यों को देती है। अब इसी पैसे को यदि हम बात करें रुपए के बारे में तो इस साल जो भारत का अंतरिम बजट है वो सैंतालीस लाख पैंसठ हजार करोड़ रुपए के लमसम एक अंतरिम बजट प्रस्तुत किया गया है, जिसमें आप देखें जो आपको मिलेगा यहाँ कि कहाँ किसको देना है, तो राज्यों को अंतरण लगभग दो लाख छियासी हजार सात सौ सतासी करोड़ रुपए राज्यों को अंतरण के तौर पर यहाँ दिया जाएगा केंद्र सरकार के द्वारा। अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं टैक्स के बारे में कि कितना टैक्स कहाँ से वसूला जाता है सरकार के द्वारा। तो एक बहुत ये न्यूज़ आपको आश्चर्यचकित कर देगी कि four states drive seventy percent of net direct taxes, मतलब कुल मिलाकर डायरेक्ट टैक्स की अगर बात करें तो सिर्फ चार राज्य भारत के टोटल सत्तर परसेंट टैक्स को कलेक्ट कर रहे हैं। और आसान भाषा में यदि हम इसको समझें तो सरकार को यदि सौ रुपए डायरेक्ट टैक्स मिले हैं तो भारत के अंदर अट्ठाईस राज्य और आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, इन सारे के सारे मिलकर सिर्फ चार राज्य ऐसे हैं जो कि इसमें से सत्तर परसेंट दे रहे हैं। कुल चार राज्य सत्तर परसेंट जो है वो नेट डायरेक्ट टैक्स के तौर पर देते हैं। अब सिर्फ चार राज्य का कंट्रीब्यूशन इतना बड़ा है इसके अंदर। और थोड़ा सा फिगर्स और डेटाज की बात करें तो टैक्स कलेक्शन जो हुआ है दो हज़ार बाईस तेईस के अंदर लगभग सोलह पॉइंट दो सात लाख करोड़ रुपए का टैक्स कलेक्शन हुआ है। अब इस टैक्स में किस राज्य ने कितना टैक्स दिया है इसको यदि हम देखें तो बात करेंगे महाराष्ट्र के बारे में। Net direct tax collection in Maharashtra stood at 6.14 lakh crore. कुल मिलाकर 16 लाख करोड़ टोटल में से अकेला एक राज्य महाराष्ट्र 6.14 लाख करोड़ रुपए का कंट्रीब्यूशन कर देता है। उसके बाद जो कि सबसे ज़्यादा है देश के अंदर, उसके बाद बात करें तो 2.12 लाख करोड़ जो है वो दिल्ली से मिलता है, 2.05 लाख करोड़ कर्नाटक से मिलता है और 1.07 लाख करोड़ कलेक्टेड बाय तमिलनाडु। ये चार राज्य मिलकर लगभग 70 परसेंट के आसपास टोटल टैक्स कलेक्शन में पैसा जमा कराते हैं। और बात करें कि जो पांच राज्य हैं हमारे, वो लगभग आधा जीएसटी, जीएसटी की बात करें जो इनडायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स जो टोटल यदि 100 परसेंट सरकार को मिला है तो उसमें से 45 परसेंट या कहें आधा के आसपास सिर्फ पांच राज्यों के द्वारा दिया गया है। कौन-कौन से वो पांच राज्य हैं? तो वो हैं महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, वेस्ट बंगाल, ये सारे के सारे राज्य हैं। अब थोड़ा सा चलते हैं आगे कि जो सरकार के द्वारा पैसे का आवंटन राज्यों को किया जाता है वो कितना होता है। अब यहां आप देखेंगे बिहार चौथे नंबर पर आपको दिखाई देगा, जिसको कि सबसे ज्यादा पैसा दिया गया है, लगभग एक लाख बाईस हजार करोड़ रुपए के आसपास बिहार को आवंटित किया गया है। और दूसरी तरफ यदि बात करें महाराष्ट्र के बारे में, महाराष्ट्र को कितना मिला है, यहां आप देखेंगे महाराष्ट्र चौदह नंबर पर आपको दिखाई देगा।
महाराष्ट्र को लगभग सतहत्तर हजार तिरपन करोड़ रुपया ही मिला है। कुल मिलाकर जो राज्य दे रहा है बहुत ज़्यादा, उसको सरकार से मिल रहा है बहुत कम। अब उम्मीद है साथियों, जो पटकथा है आज के हमारे सेशन की, वो आपको पूरी तरह से समझ में आ चुकी होगी कि कितना पैसा कौन दे रहा है और उसे सरकार से वापस कितना मिल रहा है। और डिमांड इसी बात की की जा रही है कि हमारा पैसा हमें दो। थोड़ा सा चर्चा करते हैं कि यदि कोई राज्य एक रुपया टैक्स देता है तो उसे रिटर्न में कितना सरकार से मिलता है। ये है वो टेबल जिससे आपको समझ में आएगा। बिहार है सबसे टॉप पर। बिहार को, बिहार यदि एक रुपया टैक्स के तौर पर सरकार को देता है तो सात पॉइंट जीरो छह रुपया प्राप्त करता है। सात रुपया सरकार इसको वापस देती है। एक रुपया बिहार ने दिया, सात रुपया बिहार को वापस दे दिया। उसके बाद आता है उत्तर प्रदेश। पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश की बहुत ज़्यादा है। उसके बाद है आसाम, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, पंजाब, केरला। यदि हम यहाँ देखें सबसे ज़्यादा प्राप्त करने वाले, यहाँ एक लाइन यदि हम खींच लें तो जो सबसे ज़्यादा प्राप्त करने वाले जो रा-, राज्य हैं वो आपको सारे के सारे मोस्टली उत्तर भारत के अंदर ही दिखाई देंगे। सिर्फ यदि दिल्ली को छोड़ दिया जाए, पंजाब को छोड़ दिया जाए, हरियाणा को छोड़ दिया जाए, तो बाकी ये सारे राज्य ऐसे हैं जो कंट्रीब्यूट तो बहुत कम करते हैं लेकिन प्राप्तियां बहुत ज़्यादा रखते हैं। दूसरी ओर जो दक्षिण भारत वाले जो राज्य हैं वो कंट्रीब्यूट काफ़ी ज़्यादा करते हैं लेकिन मिलता उनको बहुत कम है। जैसे कि पंजाब की यदि बात करें तो जीरो पॉइंट छः नौ उनहत्तर पैसे मिलते हैं यदि एक रुपया टैक्स का देता है। और महाराष्ट्र की यदि बात करें, महाराष्ट्र एक रुपया टैक्स सरकार को दे रहा है, बदले में उसे कुल जीरो पॉइंट जीरो आठ पैसा ही रिटर्न में मिल रहा है। अब इसी बात के लिए पूरा प्रदर्शन चल रहा है कि हमें दिया जाए पैसा। थोड़ा सा आप जरूर जानना चाहेंगे कि जब सरकार पैसा डिस्ट्रीब्यूट करती है तो कौन-कौन से फैक्टर्स को ध्यान में रखा जाता है। यहां तक की कहानी देखने के बाद आपको जरूर लगेगा कि जो डिमांड की जा रही है इन स्टेट्स के द्वारा, जो दक्षिण भारत वाले स्टेट हैं कि हमारा पैसा हमें वापस दीजिए, कि ये बिल्कुल ठीक है, आप इसको जस्टिफाइड भी कह सकते हैं कि इनकी डिमांड ठीक है। लेकिन सेशन के अंत तक चलते चलते चर्चा करेंगे कि कितनी गलत तरीके से इनके द्वारा ये डिमांड रखी है, कितनी गलत ये इनके द्वारा डिमांड रखी गई है। ये सिर्फ उत्तर भारत और दक्षिण भारत के बीच में बंटवारा दिखाकर एक चुनावी प्रोपेगेंडे तक सीमित यदि बात रहती है तो ठीक है, वरना आने वाले समय में अराजकता इस देश के अंदर और भी ज्यादा बढ़ सकती है। चर्चा करते हैं कि सरकार कौन-कौन से फैक्टर्स को ध्यान में रखती है पैसा डिस्ट्रीब्यूट करते हुए। तो 45% जो पैसा दिया जाता है राज्य को ये देखकर दिया जाता है इनकम डिस्टेंस कितना है राज्यों के बीच में। अब इनकम डिस्टेंस को यदि हम समझें तो पर कैपिटा इनकम देखी जाती है किसी भी राज्य की। अब पर कैपिटा इनकम कैसे निकाली जाती है, तो किसी राज्य के अंदर जो टोटल जीडीपी रही है एक वर्ष के अंदर, उस जीडीपी को डिवाइड कर दिया जाता है वहां की पॉपुलेशन से। जितनी राज्य की टोटल पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करने के बाद एक पर कैपिटा इनकम निकल कर आती है। बिहार राज्य की पर कैपिटा इनकम की यदि हम बात करें तो लगभग आपको पंद्रह हजार रुपए के आसपास प्रति व्यक्ति आय यहां देखने को मिलती है। और वहीं बात करें केरला के बारे में तो केरला के अंदर लगभग तीन लाख रुपए सालाना प्रति व्यक्ति आय जो है वो निकल कर आती है। अब ये जो डिफरेंस है सबसे ज्यादा देखने को मिलता है केरला और बिहार के बीच में, इसीलिए बिहार को जो डिस्टेंस है पर कैपिटा इनकम के बीच में, इस फैक्टर को ध्यान में रखा जाता है। साथ में पॉपुलेशन कितनी है राज्य की, उसका कंट्रीब्यूशन रहता है, एरिया कितना है राज्य का कवर्ड, डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस कैसी है, फॉरेस्ट और इकोलॉजी कैसी है, इस हिसाब से सरकार के द्वारा पैसा डिस्ट्रीब्यूट अलग-अलग राज्यों को किया जाता है। पॉपुलेशन अब थोड़ा सा समझते हैं कि क्यों दिया जाता है, क्यों जो है ये पैसे का डिस्ट्रीब्यूट इतना ज़्यादा बिहार उत्तर प्रदेश को मिलता है। तो सबसे पहले जो राज छुपा हुआ है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश है, बिहार है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ये राज्य अपनी रखते हैं और साथ में जो केंद्र सरकार बनती है, केंद्र सरकार का गेटवे माना जाता है उत्तर प्रदेश और बिहार। दोनों राज्य मिलाकर 80 प्लस 40 लोकसभा की सीटें एक साथ अकेले ही रखते हैं। कुल मिलाकर किसी भी सरकार को यदि केंद्र में अपनी सरकार बनानी है तो इन राज्यों से होकर गुजरना ही पड़ेगा। और ऐसी स्थिति में यदि कोई सरकार बनती है तो फिर जो देश के अंदर कहें कि जो ये राज्य हैं इनके वेलफेयर के लिए ही ये वो सरकार काम करना पसंद करेगी या फिर काम करना चाहिए। अब यही कारण है कि जो पॉपुलेशन है इन राज्यों की वो काफ़ी ज़्यादा कम है। काफ़ी कम पॉपुलेशन के चलते दक्षिण भारत की जो पार्टियां हैं उन्हें केंद्र के अंदर एक स्थान नहीं मिल पाता है। ये भी एक फैक्टर है जिसकी डिमांड फिलहाल की जा रही है। और अगर बात करें थोड़ा सा उत्तर और दक्षिण के बारे में तो यहाँ आप देखेंगे जो मध्य प्रदेश के बीच से विंध्याचल पर्वत जो है, पर्वत श्रृंखला जो है उसके नीचे के जो स्टेट हैं उनको आमतौर पर ज्योग्राफी की भाषा में बोला जाता है साउथ के स्टेट्स। अब ये जो साउथ के स्टेट्स हैं उसके अंदर पहले महाराष्ट्र भी शामिल ये किया करते थे, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर बीजेपी वगैरह की सरकार बन रही है तो माना जाता है कि महाराष्ट्र अब अलग हट चुका है साउथ से। बाकी सिर्फ दिल्ली और हरियाणा छोड़ दिए जाएं, पंजाब छोड़ दिया जाए तो बाकी ये सारे राज्य ऐसे हैं जिन्हें पैसा भर भर के मिलता है, लेकिन इनका कंट्रीब्यूशन तुलनात्मक रूप से कम रहता है। शायद इसी के चलते आप समझ चुके होंगे आप पूरी कहानी की क्यों ये डिमांड उठाई गई है, Kerala CM to lead protest. ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हमारा टैक्स हमें वापस कर दिया जाए पैसा, ये डिमांड चल रही है। इसीलिए कहा जा रहा है Rights of states being trampled upon, centre eating into our financial resources की जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज को खा रही है, उनका इस्तेमाल कर रही है। दिल्ली के जंतर मंतर में केंद्र सरकार की टैक्स नीतियों के खिलाफ केरल सरकार प्रदर्शन कर रही है। इसमें केरल के सीएम पिनराई विजयन, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल हो गए हैं शामिल, पंजाब के सीएम भगवत मान हो, भगवंत मान हो गए हैं, सीपीएम के महासचिव सीतारमन येचुरी, ये सभी लोग शामिल हो चुके हैं। इस दौरान विजयन ने कहा, आज का दिन भारत के इतिहास में एक अहम दिन होने जा रहा है, हम एकजुट होकर लड़ेंगे। कुल मिलाकर लड़ाई की बात की गई कि हम अपने अधिकार वगैरह लेंगे। विजयन ने साथ में कहा कि केंद्र का ध्यान सिर्फ सत्रह राज्यों पर है, सत्रह वो वाले राज्य जो कि कम पैसा देते हैं, जिनके डेवलपमेंट में पैसा काफी भर भर के दिया जाता है। अब क्या कहा गया है तो पिनराई विजयन ने अपने प्रदर्शन की जानकारी देते हुए कहा कि देश के सत्रह राज्यों एनडीए के सत्रह राज्यों में एनडीए की यानी कि बीजेपी समर्थक जो सरकार है, केंद्र सरकार पूरी तरह से इन सत्रह राज्यों को ही फेवर करती है जो एनडीए में नहीं है। जो एनडीए में नहीं है उनको नजर नजरअंदाज करती है। इस आंदोलन का उद्देश्य केवल केरल के ही नहीं बल्कि सभी राज्यों के संवैधानिक अधिकारों की रक्षा करना है। इस संघर्ष का उद्देश्य किसी पर विजय प्राप्त करना नहीं है, बल्कि यह सुनिश्चित करना है कि हम आत्मसमर्पण करने के बजाय अपने हक के लिए लड़ेंगे। हमारा मानना है कि पूरा देश इस विरोध के समर्थन में केरल के साथ लड़ेगा। कुल मिलाकर ये जो आप इनका स्टेटमेंट है, आपको लग सकता है कि ये एक जस्टिफाइड स्टेटमेंट है, सही है। मल्लिकार्जुन खड़गे भी कांग्रेस के महासचिव हैं फिलहाल, वो भी कांग्रेस के जो अध्यक्ष हैं फिलहाल, वो भी ट्वीट करते हैं कि किसी समय पर जब मुख्यमंत्री गुजरात के हुआ करते थे मोदी जी, तब ऐसी स्थिति में वो भी डिमांड किया करते थे कि मोदी के गुजरात को काफ़ी कम पैसा मिलता है। इसकी न्यूज़ कटिंग भी काफ़ी वायरल हो रही है। ये centre assistance to Gujarat is very low, कि सेंटर का जो गुजरात को सहायता है वो बहुत कम है, ऐसी बात मोदी जी भी किया करते थे। अब आप जरूर जानना चाहेंगे कि क्यों ये डिमांड इनकी गलत है। हालांकि आप कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं कि आपकी सोच इस बारे में क्या कहती है, आपकी क्या राय है कि क्या इस तरह से पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। लेकिन हम थोड़ा सा चर्चा करते हैं कि क्यों आखिर ये डिमांड सही हैं या फिर गलत हैं। चर्चा करते हैं थोड़ी सी नदियों के बारे में। नदियों की यदि बात करें तो South इंडिया के अंदर भी नदियां आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन ये जो नदियां हैं ये मोस्टली मौसमी नदियां होती हैं, सीजनल नदियां होती हैं, ये हमेशा नहीं बहती हैं। जब बारिश होती है इधर पहाड़ों के ऊपर जो हमारे पश्चिमी घाट हैं, तब जो है इन नदियों के अंदर पानी रहता है, बाकी समय में ये सूख जाती हैं। ऐसी स्थिति में जो हिमालयन स्टेट्स हैं, ऊपर वाले उत्तर भारत वाले जो स्टेट्स हैं, वो पूरे देश को पानी कहें या कहें बिजली, क्योंकि बिजली बनाने का एक सोर्स पानी भी होता है। पहाड़ यहाँ पर हैं, नदियाँ यहाँ पर हैं। ऐसी स्थिति में यदि ऊपर उत्तर भारत वाले स्टेट्स डिमांड करना शुरू कर दे हैं कि हमारे पानी से बनी हुई बिजली का उपयोग सिर्फ हम करेंगे, बाकी पूरा देश बिजली का उपयोग नहीं करेगा या फिर जो इस पानी से सिंचाई होने के बाद खेती होती है, उस खेती की फसल हम ही उपयोग करेंगे, बाकी कोई भी इस्तेमाल नहीं करेगा। तो क्या सिचुएशन इस देश की होगी, आप अंदाज़ा लगाकर कमेंट के माध्यम से जरूर बताएँ। अब थोड़ी सी बात करते हैं कोल रिजर्व के बारे में, जो मिनरल्स मिलते हैं तो कोयला सबसे ज़्यादा झारखंड के अंदर मिलता है, लेकिन झारखंड का कोयला इस्तेमाल दक्षिण भारत के अंदर किया जाता है, क्योंकि आज भी काफ़ी सारी बिजली भारत के अंदर मुख्य रूप से कोयले से ही पैदा की जाती है। अब एक सरकार की नीति किसी समय पर बनी हुई थी कि जिस राज्य के अंदर संसाधन होंगे या कहें कि जो खनिज संसाधन हैं, उस राज्य के अंदर इंडस्ट्री नहीं लगेगी, सभी राज्यों को बराबर का योगदान मिलना चाहिए। और उसी सरकार की नीति के तहत जो कोस्टल लाइंस वाले हमारे जो राज्य हैं, यहाँ से बड़ी मात्रा में व्यापार होता है पूरी दुनिया से समुद्र के माध्यम से। ऐसी स्थिति में जो इंडस्ट्रीज थी वो लगाई गई थी इन्हीं कोस्टल राज्यों के अंदर, लेकिन जो इन राज्यों के अंदर जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, कोयला वगैरह जो है, वो उत्तर भारत या कहें कि इस क्षेत्र का जो कम कंट्रीब्यूट करने वाले जो राज्य हैं उनके संसाधन प्रयोग किए जाते हैं। अब ये स्टेट अगर डिमांड करना शुरू करते हैं कि हमारा कोयला हम दूसरे स्टेट में नहीं देंगे, हमारे यहाँ पर ही आप इंडस्ट्री लगाइए, या सरकार एक फैसला ले भी लेती है कि जहाँ संसाधन उपलब्ध हैं वहीं पर जो है फैक्ट्री लगाई जाएगी किसी भी चीज़ की, तो शायद दक्षिण भारत के यहाँ से बहुत सारी चीज़ें छिननी शुरू हो जाएं। जिस तरह से देश के अंदर रेल रेलवेज़ का, रोडवेज़ का, फ्रेट कॉरिडोर कॉरिडोर्स का डेवलपमेंट हो रहा है, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि यदि उत्तर भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग शुरू होती है तो उन कॉरिडोर्स के माध्यम से यहाँ लाया जा सकता है। ऐसी स्थिति में दक्षिण भारत के लोगों का क्या होगा या फिर क्या ये डिमांड इनकी सही है। अगला फैक्टर बात करते हैं थोड़ी सी जो हमारी वीट प्रोड्यूसिंग, ना सिर्फ वीट बल्कि अनाज प्रोड्यूसिंग बेल्ट, मुख्य रूप से ये जो बेल्ट आपको दिखाई देती है यही है भारत के अन्नदाता किसान जहां पर रहते हैं, और पूरे देश को ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया को अनाज यहां से सप्लाई किया जाता है। दो साल तक का स्टॉक इंडिया अपने साथ रखता है और हमेशा पूरी दुनिया की मदद भी टाइम टाइम पर भारत के द्वारा अनाज के तौर पर की गई है। ऐसी स्थिति में यदि ये स्टेट कहना शुरू कर देते हैं कि हमारे यहाँ पर जो अनाज पैदा हो रहा है उसका उपयोग सिर्फ हम करेंगे, फिर जो है क्या हालत हो सकती है जो दक्षिण भारत के स्टेट्स हैं उनकी। आगे यदि बात करें तो टैक्स के बारे में, देश के अंदर जो टैक्स देने वाले लोगों की संख्या है वो छियासठ पॉइंट पाँच मिलियन है। इनकम टैक्स जो लोग देते हैं उनकी संख्या सिर्फ जो है छः करोड़ के आसपास है, लगभग साढ़े छः करोड़ इनकी संख्या है। ऐसी स्थिति में बदले में इन लोगों को क्या मिलता है? बदले में जो मिलता है टूटी सड़कें मिलती हैं, खराब स्वास्थ्य सुविधाएं सरकार की ओर से मिलती हैं। ऐसी स्थिति में यदि ये लोग अपना बैग पैक करने के बाद कह दें कि हम चले विदेश में क्योंकि हम अच्छा खासा पैसा कमाते हैं, हम किसी दूसरे देश में जाकर रहेंगे, तो क्या इनकी डिमांड को जस्टिफाई किया जा सकता है? देश के अंदर एक किस प्रकार की सिचुएशन हो सकती है जब सब लोग अपने लिए अलग-अलग चीज़ें डिमांड करना शुरू कर दें? सरकार के द्वारा तमाम योजनाएं गरीब लोगों के लिए चलाई जाती हैं, लोगों को अनाज दिया जाता है, लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, तमाम सुविधाएं सरकार के द्वारा, जल दिया जाता है, तमाम सुविधाएं जो दी जा रही हैं वो सिर्फ टैक्स के पैसे से ही दी जा रही हैं। ऐसी स्थिति में जो गरीबी का आलम देश के अंदर है वो किस स्तर का हो सकता है, ये भी एक सोचने वाली बात है। यदि सभी लोग अपने अपने स्तर से ये सारी चीज़ें डिमांड करनी शुरू कर दें। अब आपकी क्या राय है कि क्या ये डिमांड जो की जा रही है दक्षिण भारत के स्टेट्स की, क्या वो जस्टिफाइड डिमांड है, क्या वो सही डिमांड है? असल में ये देश जो है वो है यूनियन ऑफ स्टेट्स। यूनियन यानी कि तमाम स्टेट्स के साथ मिलकर ये प्यारा भारत देश बना है। ऐसी स्थिति में ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसी राज्य का कंट्रीब्यूशन किसी एक चीज़ में ज़्यादा हो सकता है तो दूसरे राज्य का अपना एक अलग महत्व है, और देश जो है एक दूसरे राज्यों की सहायता से ही बेहतरीन ग्रो कर सकता है, वरना उन्माद की जो स्थितियां हैं वो कभी भी पैदा हो सकती हैं। विचार करना चाहिए पॉलिटिकल एजेंडे को छोड़कर कि किस प्रकार से देश को सभी राज्य मिलकर एक डेवलप्ड कंट्री, एक विकसित राष्ट्र की ओर ले जाने में किस प्रकार से कार्य कर सकते हैं। लेकिन ये जो फिलहाल आम देखने को मिल रहा है, भाषा के आधार पर जो देश का डिवीजन देखने को मिल रहा है, उत्तर भारत और दक्षिण भारत, ये लॉन्ग टर्म में देश के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है। आपकी क्या राय है इसके बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर रखें। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।